सोसाइटी के सीसी टीवी कैमरा फुटेज की मदद से जोशीपुरा ने मचाया उत्पाद लेकिन सोसाइटी के लोगों को रास नहीं आ रहा जोशीपुरा का ये अंदाज क्यूं आई ये देखते हैं चलो मेंटिनेंस बिल तो इशू हो गए अब थोड़ा मनोरंजर हो जाए ओ ये तुमेरे सामने रहने वाले मिस्टर और मिसिस कुमार है और ये अश्विन कुमार मेरे बाद मुंबई आया था और आज बड़े-बड़े शो का राइटर बन गया है महेंगे फोन महेंगा लेफटोप बड़ा ही हवा में ओड़ रहा है अचकाल ओ माई गाड महेंगे फोन और सस्ता अचन नो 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 वो भी उन्रेबल सेकेर्ट्री एड़ोकेट दक्षे जोश्किपुरा के सामने मैं भी जाता हूं और इसकी तारी आकड बाहर निकालता हू मिस्टर एंड मिसिस कुमार चल क्या रहा था सोसाइटी के लिफ में बनिये मद ये सिसेटीवी कैमरा है और इसमें सब कैद हो गया है अरे सेकरेटरी साब हम तो पति-बत्निय हैं शादी शुदा है दो आजार अठारा की सरदियों में पूरे कितने बारती थे 670 भाई साब 670 670 बारतियों का घुमर नागिन डांस और नाना प्रकाड के इंदृत्य और आपके जैसे तो बिना श्रगुन दिये पता नी कितने खाना खाके गए नहीं नहीं इप इंका मतलब ये था कि बहुत सारे मेंआनों के सामने हमारी शादी हुए है तो शादी हुए है तो हनीमून क्या सोसाइटी क लिफ में बनाओगे? आप लोगों में संस्कार नाम की कोई चीज है की नहीं? कैसी बाते खर रहों भाई साब वर्ट कैसे बाते आप सामने लेडी खड़ी है तो इस लेडी और इसके इस लेड़ा को भी बोल दीजिए कि इन लोगों के सामने Honorable Secretary Advocate डक्षे जोशी पुरा कड़ा है और सुसाइटी की लिफ्ट में CCTV कैमरा लगा है Mr. and Mrs. Kumar आप लोग जो गलत हरकते कर रहे थे ना वो सब कैद हो गई है आप लोगों में Sister Char नाम की कोई चीज है की नहीं जो सब के सामने यह हरकते कर रहे थे आप लोग सब के सामने क्या होता है हाँ अनेयतिक संबन नहीं है दोनों के बीच में शादी हुई है पती पत्नी है और लिफ्ट में ना लिफ्ट में गले ओ माई गॉड, मैं निकाल रहा हूँ, मैं निकाल तो आप लोग रहे हैं, सब पे समाज के संस्कारों की अर्थी ओ, दकुभाई, वर्ट दकुभाई, एक का, एक मिनिट, बहुत हो गया, समझे, कमाल कर आप ये, ये CCTV फोटेज क्या, ये प्राइम टेलिविजन है, कि रात को नौ बजे, बुढे और बच्चे देखेंगे साथ में मिलकर, ये सेक्यूरिटी के लिए लगाया हुआ है, लोग आप तो रहने ही दीजे, राजेश भाई, आप तो खुद चलता फिरता फुरता का नमूना है, क्या मतलब है आपका, सब देखा है मैने CCTV फोटेज में, कैसे आज सुबह घर के बाहर, तॉलिय और बन्यान में घूम रहे थे यहाँ वाँ, राज, प्लीजर आमें इंडोर प देखकर आप हमारी नीजी जिन्दगियों में झांकते रहते हो, राजेश भाई, इसे जिन्दगी में झांकना नहीं, बल्कि सब्य समाज के सथकारों की रक्षा करना बोलते हैं, और मिस्टर और मिसिस कुमार, आप लोगों को पूरी सोसाइटी के सामने, माफी तो मांगन माफी तो आपको मांगनी पड़ेगी मिस्टर कुमार, सर, आपने ये, ये सर वो प्रिंटर्स के परचेस ओडर के मेल में आपने प्रिंटर की जगह सीसी टीवी टाइप कर दिया है, सॉरी, सॉरी, मैं इसकी फ्रेश कॉपी प्रिंट करता हूं, या प्रेंग दीजिए, सॉ सर, सुबे से देख रहा हूं, आप कुछ परिशान लग रहे है, इस एवरिधिंग ओके? आ या, नादिंग भूरे, ओके सर, प्रिंटर्स कॉपी मैक्स, अलो, राजज भाई, अर्षाद बोल रहा हूं, अर्षाद भाई, अर्षाद भाई, अर्षाद भाई, अर्षाद भ दीजिए उनका नाम, कल से डिस्टर्ब हो गया हूं मैं, आज मैने लीप में जो, अर्षोभन ये वरताव किया उसके लिए मानन ये सेक्रेटरी, जिवारी, फस्ट इटिजन अफ, सुई दूर्शन फाइट सोसाइटी, अर्णरबर सेकेंटरी, एड़ोकेट दक्षे जोश जोशिपूरा, बलो, फस्ट इटिजन अफ, साइदर्शन हाइट सोसाइटी, अंदरेबर सेक्रेटरी, एड़ोकेट दक्षे जोशिपूरा, और समस्त्र सोसाइटी वासियों से में माफी माकता हूं, और हां, ये वच्छन भी देता हूं कि आइंदा से मेरा आचरन उचित इसका में ध्यान रखूंगा, और ये सबक, आप सब लोगों के लिए भी है, वेली सोसाइटी में, रूल्फ मतलब रूल, फॉलो ना करे दे फूल, फूल, गो बेक टू स्कूल, देखा, देखा, यूँ, हो गए ना, बोलती बन होगी, ये कुछ ज्यादा ही हो रहा है, अर इसे प्राइबेट जो पल है वो पब्लिक हो सकते हैं, आपको पता है, कल जब उन्होंने कहा ना, मुझे, कि आपको मैंने बन्यान और तॉलिय में देखा, तो तबसे में डिस्टर्ब हो गया हूँ, ऐसे लग रहा है, कि 24 गंटे कोई मुझ पर नजर रखे हो, कोई मुझे इसे खूर रहा है, अब यह, मेरे साथ ऐसे हो सकता है, तो सोची अगर किसी महीला के साथ हो, समझ सकते हैं आप, लेकिन राजेश भई, इसका कोई इलाज नहीं है, जब तक है, हमारी सोसाइटी का सेक्रेट्री ये जालर जोशी पूरा है ना, तब तक हमें अमारी इज़ स लात, गालिया, घुसे, इसे कुछ नहीं होने वाला है, और जैसा आपने कहा ना, में बिलकुल सच है, ये जब तक सेक्रेट्री है ना, हमें सहना ही पड़ेगा, चलिए, उरकता हूं मा, जी सर, सभी सोसाइटी मेंबर्स को, ये सूचना दी जाती है, कि आप लोग 2400 गंटे, सिसी दीवी की निगरानी में है, आप सब को ये चेटावनी दी जाती है, कि सोसाइटी के प्रमाइसेज में, आप किसी भी तरह का असभ्याचन ना करें, वरना आप लोगों पे उचित कारवा सभी की जाएगी, प्रमाइसेज दीवारी, ये लो, थेंक यू सर, थेंक यू, थेंक यू, ये बक्षीष नहीं है, मेरा चेक है, बैंक में जाओ, और तुरन डिपोजेट कर क्या हो, जाओ, सर डिपोजेट तो कर दू, पर सिर्ने बस का कर बढ़कते हैं सब, भोलते हैं कि तुम उसके सैकेर्टरी के परसनल काम क्यों करते हो, सिक्यूरिटी में कोई रहता नहीं है, कोई चोर उचका खुसा है, सोसाइटी ने, तो कौन जिम्मेदार होगा, उसकी फिकर तुम मत करो, यहाँ चार ओर सिसीडीवी कैमरा है, जी, समझे, और वैसे भी, मैं सोसाइटी कि इतनी सेवा करता हो, बदले में अपना परसनल काम करवाँ, तो इसमें हर्जी क्या है? नहीं, नहीं, सर कुई हर्जी है, फिर भी, तुम्हें कोई कुछ बोले, तो उस आजमी का नाम तुम मुझे बताना, चारो तरफ सिसीरीवी कैमरा है, वो कोई ना कोई गलत काम करते पकड़ा जाएगा, और फिर भी उसने गलत काम नहीं किया, तो सही को, गलत साभी तो मुझे ही करना है, हाद करती है, मैं पता ने लगता है, कि सोसाइटी की स्रिफटी में जा जोसी बदाएगी सेवान, आलू लियाओ, टमाटा लियाओ, प्ये लियाओ, बियाओ, जाही ल मेरी सोसाइटी और मुझी से म्याओ छोड़ूगा नहीं मैं से बाताल में भी छुपाओगा ना तर्टून कर निकालेंगा तीवारी ज्यादा दूर नहीं गया होगा तुम सोसाइटी गार्डन में ढूंड़ो और मैं बिल्डिंग में ढूंड़ता हूँ जाओ मिस्टर क्रॉसमास्टर तुम्हें चल्दी पकड़ लूंगा हम् एक एना कैसे कैसे अच्वब्य लोग बरे पड़े पड़े हमारी सोई दोसन हाइट सोसाइटी मैं हौँ वह कर दोदोद है हॉआपघ वह टोड़ व्हेंडर ऋमाइग अब्सक्राइट मेरे पास गड़ी नहीं है मेरे पास ओ माइ गड़ मेरे रूल बुक है कप्रे नो नो ये रूल्स के खिलाफ है देखिये मास्क वाले भाया किसी को नहीं बताऊंगा एप मेन पुलिस को भी सब्ददों करोंगा अप ठोड़ दी जै प्लीस ओ ओ.. ओओ.. ओड़ ओड़ उटारता हूँ और प्लीस उँदर देखिये ना बुझे शर्म आती है प्लीस ओ.. ओ.. माइग बॉड़ ओ माइग बॉड़ ए रुकोब! है हमुए! Oh my God! Oh my God! यह तो एट प्लोर है! परम्पूजी अबनाभाबी के अर पास ही है! अर रुकोब, तोड़े स् नंग धरंगालत मैं परम्पूजी अबनाभाबी ने ढेख लिए तो Oh my God! Oh my God! मैं क्या करूँ, मुझे ऐसे ही छुपते चुपते है, यहांसा निकल लाओगा Oh my god, चलती है सखी अथर्वा, टाड़ी नीचे आगे हम मार्केट से आरे बेटा अथर्वा बदमाशी मत कना, सखी उसका होमब करा देना Bye Bye Maraj, हाँ, लिफ्ट कही वेट कर यह? वितक आई नहीं नहीं हाँ आती हो, सीडियो साथी, रुको, रुको हाँ अरे हाँ, लेफ्ट आगी रुको, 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 रुको आती हू, हाँ, हाँ, आगी ही लव्ट, ओके Oh my god Yam, Yam, दर्वाजा, खोलो, ट्रीज यह Oh my god Yam तो शो के लिया हमदावाद कही है चाबी, चाबी मेरे पाँ Oh my god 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 चाबी तो कपड़ों में थी और कपड़े और फोन, वो दूस्त लेकर गया God, मैं क्या करूं क्या हामा, मा राज आपके पास आई रहे मैं बस यामिरी भावी से मिलकर राती हू हाँ, हाँ, हाँ हाँ Oh my god Oh my god Mrs. Kamal Oh my god Oh my god What? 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 क्या करें आप देखिए मेरी कोई कलते नहीं है मैं सोसाइटी का अंडरिबल सेकेटरी हूँ और ये मेरा Secretary है तो तो किसी के घर में नंगा-भूगा गुश जाएगा तो हाँ किसी के नजाए उड़ाएगा तो अभी सबको बताती हूँ मैं ये कौनसी स्टाइल है? ये आदमे घर में घुश गया दा बभी नंगा-भूगा रेनु मार इसे एक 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 रेनु भाभी मैं मानता हूँ आप बहुत घुश्ते में हैं मतलब जाड़ू लेकर आप दकु भाई को पीट रहे हैं तब आप उनको अभद रभद कहे जा रहे थे और खुद ये ये कच्छे बन्यान में एक अकेली महिला का नाजाज फाइदा उठाने की कोशिश करे थे आप अकेली औरत का फाइदा उठाने की कोशिश करे थे अकेली औरत का फाइदा उठाने की कोशिश करे थे मैंने कोई गलत काम नहीं किया, प्रीज! कोई गलत काम नहीं किया? ऐसे नहीं मालो गया आप, आपको तुम में ने, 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 अशुरी भाई, एक मिनट, मैं समचता हूँ, मैं मानता हूँ आपका गुस्ता जायज है, इन फार्ट, मैं अगर आपकी जाखा होता ना, तो दक्कु भाई का मूँ काला करके, गधे पे ऐसे, उल्टा बिठाके, पूरी सोसाइटी में गुमाता हूँ, लेकिन, हम कानून अपने हाथ में नहीं ले सकते हैं, पर राजिश जी, कानून को इसे अपने हाथों में तो लेने दे सकते हैं ना, अभी पुलिस को फोन करती हूँ मैं, एक पिरिश, एक पिरिश, लग्कु भाई, यह क्या किया अपने, हाँ, क्या यह क्यों वेसे हूँ, अभी यह करने से कुछ महने ओने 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 माफी मांगी इंसे, पुलिस ना कोर्ट ले जाने का इंतजार नहीं करेगी, पुलिस स्टेशन में डुका और गुंबा चालू करेगी ना, इसे नंग दनंग होंके, लोगों के घरों में गुश के हमकी महलाओं के साथ छेचर करता है उन्दर मावेशे इसके जितने भी CCTV फूटेज देना नंग दरंग वाले अब के सब आजल करते ना आज बाकी से बेल ना मिले देखिया आप ऐसा नहीं कर सकते आप CCTV का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं अब तू सिखाएगा मुझे मैं गलत इस्तेमाल कर रहा हूँ तू खुच CCTV का इस्तेमाल करके लोगों के नीजी जिंदगी के नीजी पुलम में कुछ रहा था उसका कुछ नहीं माराईशे प्लीज आप इन्नों को को समझाईए ना आपके पुलिस को ना बोला है यह जो बोलेंगे मैं करने को तैयार हूँ जोशी पुरा जैसे हम बोलेंगे पेसे ही आप करेंगे हाँ मेरे अश्विन भाई जेडू बैर अपने इस भाई को माफ कर तो तुम जो बोलोगे मैं करने को तैयार हूँ बोलो मैं क्या करूँ बताओ मेरे दिव यह पुरूश सो सिंपल आपने सारे सुसाटी के सामने हमसे जैसे माफी मंगवाई वैसे ही आप माफी मांगना वो भी इन्ही कपड़ों में फिर वीडियो वाइरल कर दूंगा में ओ माई गाड राजेश भाई मन्ना भावी प्लीज इन्हे समझाईए ना मैं माफी मांगने को तैयार हो पर प्लीज कम से कम मुझे कपड़े तो पहनने तो ओ माई गाड़ अश्वनी भाई रिनुबैन, प्लीज कपड़े पहन लेन आप कह रहिहा है थो हम मान जाते है थैक्यू थैंक्यू भावी, थैंक्यू आप देवी है शच्वू देवी है भाई भाई आपको माफीी पहर भी मांगने ही पने ही Yeah भाई भाई अब जो कहेंगे, जैसे कहेंगे मैं भाफी बाग रूँगा, पक्का मैं फर्स सिटेजन आफ साही जोशन हाइट सोसाइटी अन्रिपल सेकेटरी एड़ोकेट टक्षेश जोशिपुरा अब सभी सदस्यों से भाफी मांगता हूँ यह स्वीकार करता हूँ कि आज मैंने इपोजिशन का कलत पाइदा उठाया वाच्चमेन को अपने पर्सनल कामूद के लिए यूज़ करने का खामियाज़ा क्या होता है और जब आज मेरे साथ बीटी तब मेरी समझ में आया मैं इस वीकार करता हूँ कि CCTV का उपयोग सुसाइटी के सदस्यों के नीजी जीवन में ताका जाकी के लिए नहीं बलकि उनकी सुरक्षा के लिए होना चाहिए और मैं यह वादा करता हूँ कि अब से उस माध्यम का उपयोग लोगों के नीजी जीवन में हस्ते शेप करने के लिए बंद कर दूँगा I'm sorry दस बार देख चुकाँ दकुबाई का ये वीडियो लेड़ा अब भी मन नी बारा है मजा जा जाथ और देखते ए राज राज बस कर रहा प्लीज वैसे मैंने दकु भाई को बुलाए है I think it's high time कि अब उन्हें बता देते हैं कि ये तुम्हारा हर्षद भाई और अश्वनी कुमार का प्लान था उन्हें सबक सिखाने के लिए Oh my god Rajesh भाई, मतलब ये सब आपने और इस पंटने मिलके किया है मैं आप लोगों के छोड़ूं का नहीं मैं अभी प्लीस टेशन जाता हूँ और आप लोगों के खिला प्लीस कंप्रेंड कर के आता हूँ अभाई जीवन ना भाई और कोई चारा नहीं था आपको सबक सिखाने का आपको ये समझाने का कि जब बिना किसी वजय के किसी भी माध्यम से किसी पे नज़र रखी जाती है तो कैसा महसूस होता और जो बिल्डिंग के CCTVs होते हैं न वो लोगों को अनकमफुटेबल करने के लिए या उन पर जासूसी करने के लिए नहीं होते हैं मैंना अभभी मैं मानता हूं कि मैंने CCTV का गलत इस्तमाल किया और आप लोगों ने जो भी किया मुझे सबख सिखाने के लिए किया प्लीज मेरी आप से हाथ चोड़ कर विर्ती है मेरी भोग मेरी भोग कच्छे बन्यान वाली जो CCTV फुटेज है प्लीज आप लग मुझे दे दिछे प्लीज अगर आपने अपना वादा तोड़ा और आइंदा CCTV में से तांका जहाकी की तो फिर मास्कमैन का पार 2 आ सकता है मास्कमैन रिटेर्नस ओ माईग यानी वो मास्कमैन तो था वो तैने गुंभा मारी अपना पार आपना तो आप आप लो CCTV का सही दिशा में करना चाहिए उप्योग जोशी पुरा ने समझी ये बात झाल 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 झाल